Hi everyone, welcome back my YouTube channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी ब्रेड पकौड़े की रेसिपी। ये ब्रेड पकौड़े खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं और बहुत ही कम तेल में आपको बना करके मैं इसे दिखाऊंगी। यदि आप ब्रेड पकौड़े खाने के शौकीन हैं लेकिन तेल की बहुत ज़्यादा मात्रा होने के कारण आप इसे खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा। हमने इस वीडियो में बहुत ही सरल तरीके से और बहुत ही कम तेल में इस ब्रेड पकौड़े को बनाने की रेसिपी आपके साथ में शेयर की है। तो चलिए फटाफट बहुत ही कम तेल में बनने वाले इस ब्रेड पकौड़े की रेसिपी को शुरू करते हैं। इस ब्रेड पकौड़े को बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम बेसन ले रखा है। दो बड़े चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे चावल का आटा। चावल का आटा पूरी तरह से ऑप्शनल है, डालेंगे तो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और ब्रेड पकौड़े क्रंची भी बनते हैं। वन टीस्पून स्वादानुसार नमक ऐड कर दिया है। One teaspoon red chilli powder डाल दिया है। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एक सेमी बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर को हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और गाढ़ा भी नहीं रखना है, हमें इसका एक सेमी बैटर तैयार करना है। और ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इसे ढककर रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। जब तक ये रेस्ट करता है तब तक हम एक आलू का मसाला तैयार कर लेंगे। हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हमने वन टीस्पून तेल डाल दिया है। तेल को गर्म होने देंगे। वन टीस्पून जीरा डाल दिया है। जीरे को हम चटकने देंगे। जीरा हो चुका है। दो टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च ऐड कर देंगे। चलाते हुए मिला देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक बारीक कटी हुई गाजर और एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी सब्जी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप इसमें बीन्स भी ऐड कर सकते हैं, पत्ता गोभी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम सारी सब्जियों को चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चार मैश किए हुए आलू को। हमने आलू को बॉयल करने के बाद इसे हमने अच्छे से मैश कर लिया था गरम पर ही। वन टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। वन टीस्पून टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। One teaspoon dry mango powder add कर देंगे। आप ड्राई मैंगो पाउडर की जगह पर नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम सारे मसालों को आलू के साथ में चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। मसाले को हम जितना अच्छे से भूनेंगे आलू के साथ में, हमारा आलू का मसाला उतना ही टेस्टी बनेगा। खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर दिया है। हरा धनिया डालने के बाद हम इसे फिर से मिला लेंगे।
और ये हमारा आलू का मसाला तैयार हो चुका है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम रखते हैं साइड में। अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस के लिए। हमने यहाँ पर छः वाइट ब्रेड ले रखी है। आप ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस ब्रेड पकौड़े को बनाने के लिए। अब हम दो ब्रेड लेंगे, इसके ऊपर हम आलू का मसाला रखेंगे और इसे हम अच्छे से फैला देंगे पूरी ब्रेड पर। इसे फैलाने के बाद अब हम दूसरी ब्रेड को इसके ऊपर रखेंगे और रखने के बाद हम इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे हाथों से। अब हम नाइफ से इसे देखिए इस तरह से ट्रायंगल शेप में दो बराबर भागों में काट लेंगे और ये हमारा एक जो है सैंडविच बन के तैयार हो चुका है। सेम प्रोसेस से हम सारे सैंडविच को बना के तैयार कर लेंगे। इससे पहले भी मैं आपके साथ में आलू bread sandwich, bread sweet roll और भी ब्रेड की कई तरह की मिठाई की रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर चुकी हूँ। उनका लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये लीजिए, हमने सारे ही सैंडविच बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस के लिए। और ये बेसन का बैटर भी रेस्ट कर चुका है, इसे हम चलाते हुए मिला देंगे। जब इसे हम गिरा रहे हैं तो एकदम से ये घुल नहीं रहा है, इसमें थोड़ा रिबन जैसा बन रहा है। बिल्कुल हमें इसी तरह का बैटर चाहिए ब्रेड पकौड़े के लिए। अब हम सैंडविच को बेसन के बैटर में इस तरह से डिप करेंगे चारों तरफ से। अब हम इसे तवे पर रख करके सेक लेंगे। इसे सेकने के लिए हमने यहाँ पर नॉन स्टिक तवा लिया है। इस पर हमने दो चम्मच तेल डाल दिया है। इसे हम पूरे तवे पर अच्छे से फैला देंगे। अब हम ब्रेड पकौड़े को इस तवे पर रख लेंगे इस तरह से। इसी तरह से हम बाकी के ब्रेड पकौड़े को भी तवे पर रख करके सेक लेंगे। पकौड़े को हमें हाई फ्लेम पे नहीं सेकना है, इसे हमें लो फ्लेम पर और अलटते पलटते हुए सेकना है। अभी हम इसे एक साइड से सिकने देते हैं गोल्डन कलर आने तक। और ये ब्रेड पकौड़े एक साइड से सिक चुके हैं, थोड़ा थोड़ा इसके तेल हम साइड से भी डाल देंगे। अब हम इसे चिमटे की हेल्प से टर्न कर लेंगे इस तरह से। बहुत ही आसानी से टर्न हो जाते हैं, इसको टर्न करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और ये लीजिए, हमने सारे ही पकौड़ों को अच्छे से टर्न कर लिया है। अब हम इन्हें अलटते पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। यदि आपके पास नॉन स्टिक तवा नहीं है तो परेशान होने की कोई बात नहीं है, आप लोहे के तवे को भी नॉन स्टिक तवा बना करके उस पर भी आप ब्रेड पकौड़े को आसानी से बना सकते हैं। और ये लीजिए, हमारा फर्स्ट बैच का Bread pakoda बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे तवे से अलग करके सेम प्रोसेस से बाकी के भी पकौड़ों को सेक करके तैयार कर लेंगे। थोड़े से हम तैयार कर लेंगे छोटे साइज़ के ब्रेड पकौड़े। यदि आपके पास नॉन स्टिक तवा नहीं है तो आप लोहे के तवे को हल्का सा गर्म करिए, उस पर आप एक चम्मच तेल डालिए और फिर उस पर आप पानी का छींटा मार करके उसे आप किचन टॉवल या फिर टिश्यू पेपर से साफ कर दीजिए। इससे उसमें अच्छी चिकनाहट आ जाएगी और आपके ब्रेड पकौड़े आसानी से उस पर बन के तैयार हो जाएंगे।
और ये लीजिए, हमने सारे ही ब्रेड पकौड़े बना के तैयार कर लिए हैं। अब हम इनकी प्लेटिंग कर लेंगे। हमने इसे टमाटो सॉस और ग्रीन चटनी के साथ में सर्व किया है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। देखा दोस्तों, कितने कम तेल में हमारे ये ब्रेड पकौड़े बन के तैयार हो गए हैं। इन ब्रेड पकौड़ों को आप सुबह या शाम की चाय के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए, बच्चे बहुत ही चाव से खाएंगे। सो गाइस, Bread pakora बनाने का ये तरीका यदि आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा।
साथ ही दोस्तों, यदि आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हो ट्राई करने के बाद तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप ज़रूर Subscribe करें और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए पास ही में बने बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you.